Hello YouTube family, welcome to new blog. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। सो गाइज, ये जो ब्लॉग है आज का मेरा, तो ये जो अभी आप आ, देख रहे हैं तो ये दो तारीख का ब्लॉग है और इवनिंग का टाइम है। और मैं मार्केट गई थी, मार्केट से कुछ सब्जियां वगैरह लेकर आई थी क्योंकि ये दो दिन से मैं मार्केट नहीं गई थी करवा चौथ के चक्कर में, तो <laughs> उसी के चक्कर में तो सब्जियां सारी ख़त्म हो गई थी घर में। तो मैं दो तीन सब्जियां लेकर आई थी और मैं मेथी लेकर आई हूँ, तो मेथी की भुज्जी बनाऊंगी मैं और बनाऊंगी गोभी। तो अभी इवनिंग का टाइम है तो इवनिंग में मैं बनाऊंगी आज तोरी। और तोरी काफ़ी टाइम से मैंने बनाई नहीं है घर में और तोरी की सब्ज़ी मुझे बहुत अच्छी लगती है। तो आज मैंने पूरा दिन कुछ नहीं बनाया था क्योंकि कल करवा चौथ था, तो बस कल का ही शाम का जो खाना था करवा चौथ वाले दिन का, तो वो ही रखा था। तो आज पूरा दिन हमने वही खाया था। और अभी इवनिंग का टाइम है तो अभी बनाऊंगी तोरी चावल। थोड़े से चावल बनाने हैं, बस डेढ़ कटोरी चावल बनाने हैं ताकि अभी ख़त्म हो जाए, क्योंकि आज हस्बैंड ने पूरा दिन खाना नहीं खाया है। तो वो सुबह जो बचा था वो ही खा के चले गए थे और थोड़ा सा जो रात का खाना था वो हमने खा लिया था बच्चों ने और मैंने मिलके। तो अब हस्बैंड जी आएंगे ऑफिस से, तो उनको कुछ चाहिए, खाना पेट भर के चाहिए, तो इसलिए मैंने सोचा कि तोरी की सब्ज़ी और चावल रोटी वगैरह मैं बना लेती हूँ। तो मैंने आज काट के तोरी बनाई है क्योंकि रात हो चुकी है काफ़ी और मैं भर के बनाऊँगी तो थोड़ा टाइम लग जाएगा। वैसे टाइम तो नहीं लगता है, उनमें भी अच्छी लगती है। और भरमा तोरी मैंने पिछले ब्लॉग में कई बार आ, अपने ब्लॉग में डाला है, उसकी रेसिपी भी आपको डाली थी। तो आज मैं काट के बनाने वाली हूँ। और एक आलू मैंने ले लिया है, उसको भी अच्छे से चॉप कर लिया है और वो भी मैंने ऐड करूँगी तोरी में। तो अभी मैं तड़का लगा रही हूँ तोरी को। आ, दो आ, मैंने लाल वाली जो मिर्ची होती है वो तोड़ के डाली है, थोड़ा जीरा डाल दिया है और थोड़ा सा आ, जो दालचीनी की लकड़ी होती है वो डाल दी है और मैंने डाल दी है प्याज भी। तो बहुत ज़्यादा मुझे मसाले को नहीं भूनना है। एक टमाटर रखा था मेरे पास छोटा सा, तो मैंने वो भी काट के ऐड कर दिया है। और जो मेरे बेसिक मसाले होते हैं उनको भी मैं अच्छे से इसमें तेल में रोस्ट कर लूँगी और इसी में मैं डाल दूँगी अपनी तोरी की सब्ज़ी जो मैंने काटी थी। और एक आलू भी मैंने डाल दिया है। तो इसको बहुत ज़्यादा मुझे रस्से वाली नहीं बनाना है, थोड़ा कम ही रस्से वाली बनाना है क्योंकि रोटी भी साथ में रहेंगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और बहुत ज़्यादा पतली अगर बनाऊंगी तो वो चावल चावल के साथ ही खाई जाएगी। तो चावल बहुत ज़्यादा नहीं बना रही हूँ, बस दो दो चम्मच चावल खाएंगे हम लोग। तो थोड़े से मैंने चावल भी बना लिए हैं अलग से कुकर में और इधर मेरी तोरी भी बनके तैयार है। तो चार पांच रोटियां भी मुझे बनानी है। तो दो रोटी मैं खाऊंगी, दो हस्बैंड खाएंगे और एक एक रोटी मेरे बच्चे भी खाएंगे। गाइस, तो अब लगा रही हूँ मैं यहाँ पे थाली। और मैंने धनिया काट के अलग से रख लिया था, यानी चॉप करके रख लिया था बारीक बारीक, उसको भी मैंने अभी तोरी के अंदर ऐड कर दिया है। तो हस्बैंड जी आ चुके हैं, बच्चों को भी बहुत तेज़ वाली भूख लगी है गाइस। तो कैसी बनी है आज की मेरी आ, ये जो थाली है तोरी की सब्जी की, <laughs> ये तो बच्चे टेस्ट करके ही बताएंगे और आप बताइएगा कैसी बनी होगी, ठीक है। तो किस किस को पसंद है तोरी की सब्जी कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
तो फाइनली थाली लग गई है और हस्बैंड जी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि बहुत ज़ोर की भूख लगी है और रात का टाइम हो चुका है आठ बजे का। तो आठ बजे हम लोग डिनर कर लेते हैं, इससे ज़्यादा रात में हम लोग डिनर नहीं करते हैं। कहीं दावत वगैरह में, पार्टी वगैरह में जाते हैं तो वो अलग बात है, लेट हो जाता है, लेकिन घर में हमारा डिनर जो होता है वो रात साढ़े आठ बजे तक कंप्लीट हो जाता है गाइस। और हमारा जो सोने का टाइम है वो दस से ग्यारह के बीच में होता है। अगर मैं वीडियो एडिट करने लग जाती हूँ तो ज़्यादा रात भी हो जाती है, लेकिन रात में ज़्यादातर मैं एडिटिंग करते टाइम टाइम ना मुझे नींद बहुत ज़्यादा आती है। तो अभी मॉर्निंग का टाइम है और हस्बैंड जी जा रहे हैं मेरठ, तो अभी छः बजे का टाइम है ये मॉर्निंग का। तो अभी मैं सो के उठी थी, इनका पूरा पैकिंग वगैरह मैंने करके इनको दे दिया है, जो जो भी सामान लेके जाना था इनको। तो ये कल आ, कल शाम को आएंगे, यानी कल रात को वापस आएंगे। दो दिन की ट्रेनिंग है वहाँ पे, बहुत ज़बरदस्त ट्रेनिंग है। तो बड़े बड़े हेल्थ कोच वहाँ पे आ रहे हैं गाइस। और अभी बच्चे जा रहे हैं स्कूल, तो साढ़े आठ बजे का टाइम है और मैं इनके लिए यहाँ पे लंच प्रिपेयर कर रही हूँ। तो रात की जो सब्जी थी तोरी की, तो वही रखी हुई है, उसी से मैं यहाँ पे पराठे बना के दे रही हूँ बच्चों को। नाश्ते में इनको शेक और एप्पल वगैरह मैंने खिला दिया है मॉर्निंग में, तो लंच में मैं पराठे ही आज इनको देने वाली हूँ। और आज बहुत सारे मेरे काम बहुत सारा है आज घर पे गाइस। तो वैसे ना आप मेरी लैंग्वेज पे बिल्कुल मत जाइएगा, मैं थोड़ा देहाती मतलब कल्चर में पली बड़ी हूँ, तो थोड़ा मेरी जो भाषा है वो थोड़ा देहाती की है और शहर में आए हुए अभी पाँच छः साल हो गए हैं मुझे, तो थोड़ा सा आ, ऐसे बोलना सीख गई हूँ। लेकिन अभी भी जो बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे वर्ड हैं, वो अभी देहाती लैंग्वेज में ही मैं बोलती हूँ आप लोगों से, तो प्लीज़ आप इग्नोर करिएगा। तो <laughs> अभी मैं कपड़े धो रही हूँ क्योंकि आज मेरे घर में ना बहुत सारे कपड़े हैं, तीन तीन दिन के कपड़े हैं सॉरी। अगर मैं एक दिन में भी कपड़े ना धोऊँ ना तब भी ढेर लग जाता है। मेरे बच्चे रात को अलग पहनते हैं, सुबह को अलग पहनते हैं, और जो रात को पहनेंगे सुबह को फिर निकाल लेते हैं, फिर ड्रेस पहन के फिर स्कूल जाते हैं। तो बहुत सारे कपड़े हो जाते हैं और हस्बैंड के तो तीन चार दिन से कपड़े धुले ही नहीं है, तो सबसे ज़्यादा कपड़े हस्बैंड के हैं। और मैं बात करें मेरे कपड़ों की, तो मैं तो अपने कपड़े तुरंत जैसे ही नहाती हूँ तभी मैं वॉश करके डाल देती हूँ। मुझे इकट्ठा करना अपने कपड़े अच्छे नहीं लगता है। और वैसे तो बच्चों के जो छोटे छोटे कपड़े होते हैं वो भी मैं हाथ से वॉश कर देती हूँ।
तो उधर धुल रहे हैं कपड़े, तो मैंने सोचा चलो पोछा भी नहीं लगा है तो इधर मैंने पोछा लगा दिया है सारे में। तो मैंने सुबह से दो बार झाड़ू लगा चुकी हूँ पूरे घर में, तो अभी भी धूल हो रही थी बहुत ज़्यादा, तो मैंने फिर से झाड़ू लगा के अब मैंने सोचा कि मैं पोछा लगा देती हूँ। तो बहुत ज़्यादा मुझे सफाई का ख्याल रखना पड़ता है। तो बच्चे हैं नहीं घर पे, तो अभी गंदगी करने वाला कोई है नहीं, तो अच्छे से मैं साफ़ सफाई कर लेती हूँ। तो मैं आ गई थी नहा धोकर, तो कपड़े मैंने बहुत सारे धो दिए हैं। तो अब मैं ब्लॉगिंग एडिट करूँगी और अभी मुझे ना थोड़ा सा खाना भी बनाना है। तो खाने में मैं आज बनाने वाली हूँ गोभी और शिमला मिर्च की सब्ज़ी। तो अभी मैं नहा कर आ गई हूँ और थोड़ा सा अपना जो मॉइस्चराइज़र वगैरह है वही लगाऊंगी। बहुत ज़्यादा मेकअप मैं डेली में यूज़ नहीं करती हूँ गाइस, और सिर्फ बेबी क्रीम ही लगाती हूँ फेस पे या एलोवेरा जेल वगैरह लगा लेती हूँ, तो इस यही काफ़ी होता है मेरे लिए। और हल्की फुल्की सी लिपस्टिक लगा लेती हूँ और माथे पे लगाती हूँ बिंदी, और बस हो जाता है मेरा मेकअप। और मैं ऐसे ही बहुत अच्छी लगती हूँ, मुझे ऐसे ही सिंपल रहना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। बहुत ज़्यादा मैं हैवी कपड़े भी नहीं पहनती हूँ और ज़्यादातर आपने मुझे देखा होगा मैं बहुत ज़्यादा सिंपल रहती हूँ, फ्रॉक वगैरह ज़्यादा वेयर करती हूँ।
मेरी रिंग कहाँ गई? मैं रिंग पहनी थी, एक रिंग लाई थी मैं, मुझे बहुत अच्छी लग रही थी वो, और अब वो गायब है। और मैंने सोचा था वो झुमकों में रख दी, लेकिन झुमकों में भी नहीं है, फिर कहाँ चली गई? और मुझे याद भी तो ना है कहाँ चली गई। भगवान, मुझे तो कोई चीज़ भी याद ही नहीं रहती, पता नहीं कहाँ रख के भूल जाती हूँ मैं। हाँ यार, इतनी अच्छी रिंग लाई थी, डेढ़ सौ रुपये की रिंग लाई थी, अब पता नहीं कहाँ रख के भूल गई। मैं सोची थी इसमें होगी, ये झुमकों की पिन्नी में सोच रही थी मैं, मैं जिसमें मैंने ये वाली जो इयर रिंग लाई थी ना मैं ग्रीन कलर के, मैं सोचा इसमें रखी होगी, इसमें भी नहीं निकली और पता नहीं कहाँ चली गई। बारह बज गए पूरे पूरे यार, क्या करूँ, मुझे तो बहुत सारा काम भी है अभी घर में, मैं तो बड़ी परेशान हो गई हूँ। खाना बनाना ही है, सुबह से लगी पड़ी हूँ काम में, हालत ख़राब है मेरी तो अकेली की काम करते करते।
जैसे ही घर के काम ख़त्म करके निपटी तभी मुझे याद आया कि मेरे जो लड्डू गोपाल हैं वो दो दिन से नहाए नहीं है। <laughs> तो आज उनको चौथा दिन है, आज चौथे दिन में वो नहा रहे हैं। तो बीच में दो दिन थे तो करवा चौथ के त्यौहार की वजह से मैंने इनको नहलाया नहीं था। तो आज मैंने सोचा इनको भी मैं स्नान करा देती हूँ, थोड़ा सा इनका भी ख्याल रखना चाहिए <laughs> क्योंकि घर में आए हैं तो सेवा तो बनती है ना इनकी। तो मैंने इनको अच्छे से नहला दिया है, गंगा जल से ही नहलाया है। बहुत ज़्यादा चीज़ें मेरे घर में अवेलेबल नहीं है, तो इतनी अभी फैसिलिटी कोई नहीं है मेरे घर में, तो जैसा भी हो पा रहा है मैं वैसे कर रही हूँ। लेकिन आ, मैं बहुत सारी बातें जानती हूँ। एक यूट्यूबर ने भी मुझसे कहा था, यूट्यूब पे कमेंट्स भी आए थे मुझे कि आप ऐसे किया करो, आप ऐसे किया करो सेवा। तो उनका जो नाम है काजल है शायद, मैं अभी भूल गई हूँ, काफ़ी दिन पहले आया था उनका जब मैं लड्डू गोपाल को लेकर आई थी। तो कोई बात नहीं, अभी मुझसे जैसे हो पा रहा है ना मैं वैसे ही करूँगी। <laughs> तो अभी मैंने इनको नहला धुला कर अच्छे से और इनको मैंने कपड़े वेयर करा दिए हैं जो इनके वस्त्र वगैरह थे, और बांसुरी भी दे दी है, इनकी माला भी डाल दी है गले में, और इनको एक चंदन का टीका भी इनको लगाना है अभी। और मुकुट वगैरह पहनाने के बाद इनको थोड़े से लाल लड़ाने हैं। लाल लड़ाने के बाद इनको सुलाना भी है। जब हमारे छोटा बच्चा होता है ना तो वो स्नान करने के बाद जब भी मैं स्नान कराती थी अपने बच्चों को तो उनको ना नींद बहुत जल्दी आती थी दोपहर में। जब भी मैं स्नान कराती थी ना मेरी बेटियों को तो
मैं जैसे ही दूध पिलाती थी या उनको लेकर लेटती थी थोड़ी बहुत देर तो उनको नींद आ जाती थी। तो सेम वैसे ही मुझे करना है। तो मैंने इनको माखन मिश्री का भी भोग लगा दिया है। मेकअप करने के बाद मैंने इनको शीशा यानी आईना भी दिखा दिया था, यानी ये कैसे लग रहा है, ये अपने आप को देख लें। तो काफ़ी अच्छी लग रहे हैं, बहुत क्यूट है, बहुत प्यार आता है इनके ऊपर मुझे गाइस, बहुत अच्छे लगते हैं। घर में मन लगा रहता है, अब मुझे अकेला अकेला फील नहीं होता। जब बच्चे स्कूल चले जाते हैं तो मैं कई बार अपने आप को बहुत ज़्यादा अकेला फील करती थी, तो सो अब नहीं होता है।
आज मैंने काफ़ी तीन चार दिन के बाद आज लड्डू गोपाल का स्नान कराया है और कह तो मैं कल भी रही थी, कल परसों से कह रही हूँ स्नान कराऊंगी, तो दो दिन स्नान मैं नहीं करा पाई थी इनको, तो आज मैंने चौथे यानी तीसरे दिन इनको स्नान कराया है। मुझे टाइम ही नहीं मिला था गाइस, बहुत ज़्यादा बिजी थी और इधर करवा चौथ भी था, इधर ब्लॉगिंग भी करनी होती है और घर के काम भी। और अभी दोपहर के साढ़े ग्यारह बजे का टाइम है और मैंने अब बाबू को स्नान कराया है गाइस। बहुत लेट हो गया था और बच्चों को स्कूल भेजना होता है मॉर्निंग में, इतना मुझे नहीं टाइम नहीं मिल पाता है, इतना बहुत सारा काम हो जाता है मुझे। तो तो लड्डू गोपाल को अब मैं अपने साथ ही रखूँगी, इन्होंने माखन का भोग लगा लिया है साथ। अब मैं किचन में जा रही हूँ काम करने के लिए, तो मैं बाबू को अपने साथ ही किचन में रखूँगी। इनको यहाँ से मैं इस डलिया में बिठा के अपने पास ले जाऊँगी <laughs> और ये इसमें ही बैठे रहेंगे। अब इनके लिए मैं झूला तो लाई नहीं हूँ अभी ना, और काफ़ी बड़े हैं तो झूला भी बहुत बड़ा आएगा, तो उसके लिए मैं कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाऊंगी इनके झूले के लिए भी, और इनके लिए झूला भी मैं लेकर आऊँगी। और सर्दी आ रही है तो सर्दियों में मैं इन्हें झूले में नहीं रखूंगी, तो जैसे जैसे धीरे धीरे गर्मी आएंगी वैसे ही मैं इनको झूले में भी बिठाना शुरू कर दूंगी। <laughs>
दलिया सो जाना रे, पल भर में सो जाना रे, नीली आँखों में आए दलिया सो जाना रे, पल भर में सो जाना रे। सो फाइनली गाइज अब मेरे लड्डू गोपाल जो हैं वो सो चुके हैं। उनको मैंने स्नान कराने के बाद थपकोर कर लोरी गाकर उनको सुला दिया है यहाँ पे। तो अभी मेरे पास ना बहुत सारे काम हैं और अभी मुझे खाना भी बनाना है, ब्लॉग भी एडिट करना है, तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो अभी जो टाइम हो गया है कम से कम बारह साढ़े बारह का टाइम है, तो बहुत सारा काम है मुझे अभी घर में। तो अब मैं जाऊँगी किचन में और मैं बनाऊँगी अब खाना। खाने में मैंने आपको बताया था कि मैं बनाने वाली हूँ गोभी और शिमला की सब्ज़ी साथ में आलू डालकर। तो मुझे शिमला मिर्च हर सब्ज़ी में ज़्यादा पसंद है, ज़्यादातर मुझे गोभी, आलू, शिमला, गाजर वगैरह सारी चीज़ों को जब मैं एक साथ मिक्स कर, मिक्स करके बनाती हूँ ना तो मुझे बहुत यम्मी और टेस्टी लगती है। तो अभी मार्केट में जो मटर तो आ नहीं रही है, तो मटर तो सफल मटर लेकर आई थी वैसे तो जब मैंने पनीर बनाया था तो घर में, तो अभी मटर तो मेरे पास है नहीं, लेकिन अब जैसे जैसे सर्दियाँ आ रही हैं तो सब्जियाँ और बढ़ने लगी हैं हरी हरी, तो वैसे ही मैं भी खुश रहने लगी हूँ। अब सब्जियाँ मुझे अच्छी अच्छी खाने को मिलेंगी, ताज़ी ताज़ी हरी सब्जियाँ आएंगी। तो मैं रात को भुज्जी भी लेकर आई थी और भुज्जी मैं शाम को बनाने वाली हूँ, तो मेरे ब्लॉग को पूरा देखिएगा। और आज ही इसी ब्लॉग में मैंने सभी कुछ एडिट कर दिया है, क्योंकि ये जो ब्लॉग है मेरा दो दिन का ब्लॉग है गाइस। तो मैंने भुज्जी भी बनाई है, तो उसके लिए मैंने मेथी ले ली थी आधा किलो और मैं पालक भी दोबारा से लेकर आई थी क्योंकि रात को मैं पालक नहीं लाई थी, सिर्फ गोभी और शिमला और तोरी वगैरह लेकर आई थी। तो ये गाजर है मेरे पास जो फ्रिज में पड़ी हुई थी और ये अंदर से पीली थी, रेड कम थी, तो इसीलिए मैंने इसको भी सब्जी में ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे लगाऊंगी मैं अब तड़का, तड़का नहीं सॉरी, अब जो सब्जी मैंने काटी थी और उसी को मुझे रोस्ट करना है तेल में डालकर, अच्छे से भूनने के बाद इसको वापस से निकाल लूँगी और फिर से तड़का लगाऊंगी। तो मैंने ना जब भी बनाती हूँ, वैसे तो गोभी मैं ऐसे ही बनाती हूँ, लेकिन मसाले डालकर बहुत अच्छी लगती है, मसाला गोभी की तरह लगती है एकदम, और बहुत ही यम्मी और टेस्टी। और मिक्स सब्जी तो मेरे बच्चों को, हस्बैंड को, घर में सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है। और जब मैं ससुराल में रहती थी तो ससुराल में जब सब्जी आती थी ना, तो जो मेरे ससुराल वाले हैं वो कहते थे गोभी अलग बनाया करो, मटर अलग बनाया करो और टमाटर अलग बनाया करो, यानी कभी भी मुझे मिक्स सब्जी खाने को नहीं मिली। तो अब मैं यहाँ पे रहती हूँ मुरादाबाद में, यानी तो अपने आप से ही सारी चीज़ें अपनी मर्ज़ी से करती हूँ, अपनी मर्ज़ी की सब्ज़ी जो मुझे पसंद होती है मैं वही बनाती हूँ, और अगर नहीं पसंद होती तो नहीं बनाती हूँ। तो ससुराल में तो देखो ऐसे ही रहना पड़ता है, सबकी अपनी पसंद तो वहाँ पे मायने नहीं रखती है, जैसे ससुराल वाले बोलते हैं वैसे ही रहना पड़ता है। तो वैसे ही मैंने छः साल वहाँ पे, छः से सात साल मैंने ससुराल में जॉइंट फैमिली में गुजारे हैं गाइस, कैसे ना कैसे, लेकिन कभी भी वहाँ पे मुझे मिक्स सब्जी खाने को नहीं मिली। तो अभी मैं मिक्स सब्जी ज़्यादा बनाती हूँ। मेरे ब्लॉग में आपको जब भी देखने को मिलेगा ना, मिक्स सब्जी ही ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो ये मैंने कुक करने के लिए रख दिया है इसको। तो सब्जी को तड़का लगाने के बाद मेरा मन किया था कि मैं एफ्रेश एनर्जी ड्रिंक पी लूँ, तो थोड़ी सी मैंने एक चम्मच डाल के यहाँ पे एफ्रेश एनर्जी ड्रिंक ले ली है।
हेलो गाइस, आज मेरे किचन में बनने वाली है मेथी पालक की भुजी। और किस किस की फेवरेट है मेथी पालक की भुजी कमेंट में जरूर बताइएगा। तो ये मेथी है और आपकी तरफ इसको क्या क्या बोलते हैं कमेंट में जरूर बताइएगा। और ये देखिए, ये है पालक है ना, ये पालक है ना <laughs> हाँ ये पालक है। तो पालक की और मेथी की भुजी बना रही हूँ मैं साथ में मिक्स करके साथ में।
तो चलिए बनाते हैं आज पालक और मेथी की भुजी। तो मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है, हस्बैंड को भी पसंद है और घर में बच्चों को भी, लेकिन हम लोग मेथी पालक की भुजी कभी-कभी ही इंजॉय करते हैं घर में। ज़्यादातर हमारे घर में साग बनता है जो घोटा लगा के बनाते हैं ना, पीस के या घोटा लगा के। और इसके साथ मैं बना रही हूँ यहाँ पे चावल के आटे की रोटी। तो किस किस को पसंद है जल्दी जल्दी कमेंट में बताइएगा ज़रूर। तो भुज्जी को मैंने अच्छे से उबाल लिया है और इसमें ऐड कर दिया है मैंने उड़द की दाल को, और दो आलू को भी मैंने बारीक से चॉप कर लिया है, वो भी ऐड कर दूंगी। और इसको बस नॉर्मली तड़का लगाना होता है। एक प्याज काट ली है मैंने, यानी आधी प्याज काटी है, बाकी सूखी मिर्चों से ही मैं इसमें तड़का लगाती हूँ और सिंपल ही तरीके से बनाती हूँ। तो बहुत अच्छी लगती है, टेस्टी लगती है और ज़्यादा खाई जाती है। तो हस्बैंड तो घर पे है नहीं, और ये भी देखिए थोड़ी सी हो गई थी <laughs> आ, मतलब जब मैंने उबाली तो उबालने से पहले तो ज़्यादा लग रही थी, लेकिन उबालने के बाद बहुत थोड़ी सी हो गई थी। तो मैंने दो आलू को भी इसमें ऐड कर दिया है। तो अभी हस्बैंड तो घर पे है नहीं, तो सारी भुर्जी हम ही तीनों माँ बेटी खा जाएंगे, बस इतनी ही काफ़ी है। और दोपहर में जो आलू गोभी बनाई है वो कुछ अब हो जाएगी, कुछ सुबह को हो जाएगी, तो सुबह तक ही चलेगी ये सब्ज़ी, क्योंकि हम लोग सब्ज़ी ज़्यादा खाते हैं। तो मेरी इधर बन के तैयार है रोटियाँ भी। वैसे एक मैंने चूल्हा बनाया है, उस पर मैं बनाऊंगी ना रोटियाँ तो आपके लिए ज़रूर वीडियो बनाऊंगी उस पर कैसे कैसे बनेगी रोटी। देखो चूल्हे पे ही बना लेती हूँ, वैसे मैं रोटी बहुत इंटेलिजेंट हूँ गाइस मैं। <laughs> तो आज के ब्लॉग मेरा कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताइएगा, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये आज की हमारी डिनर थाली है गाइस। तो डिनर करने के बाद हम तीनों माँ बेटियों ने फिर आराम किया था और मैंने की थी वीडियो एडिटिंग।
तो आज थोड़ा सा अजीब लग रहा था क्योंकि हस्बैंड घर पे नहीं है, तो कभी-कभी टाइम ऐसा आता है कि घर पे हम लोग अकेले ही होते हैं, तीनों माँ बेटी, और हस्बैंड चले जाते हैं अपने ट्रेनिंग में। तो मैंने यहाँ पे निमिषा की मसाज की है। ये मसाज लेने के बाद सो जाती है आराम से, तो बहुत हल्का हल्का फील होता है। फिर मैंने भी अपनी थोड़ी सी इससे मसाज करवा ली थी सर की, तो अच्छा लगता है इसको, बच्चों को भी अच्छा लगता है। आपके घर में बच्चे हैं तो आप भी ऐसे इनकी मसाज ज़रूर किया कीजिए, इससे ना दिमाग की नसें खुलती हैं और बहुत अच्छा फील करते हैं बच्चे। जितनी भी थकान होती है ना पढ़ाई लिखाई की और जितनी भी टेंशन होती है बच्चों के अंदर, वो सारी रिमूव हो जाती है बॉडी से और बहुत ही अच्छी फीलिंग आती है। तो मैं ये मसाज वगैरह अपने दोनों बेटियों की तीसरे चौथे दिन कर देती हूँ शाम को सोते समय। तो अभी फ़ोन आ गया था जो मेरी छोटी बहन है उसका, तो यहाँ पे हम लोग उससे बात कर रहे हैं। तो बाय बाय फैमिली।